Hello students, welcome to Knowledge Academy. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे से होंगे। अपना ध्यान रखें। आज का जो टॉपिक है वह भाषा बोध से संबंधित है। इसी से संबंधित हम कुछ क्वेश्चंस लेंगे जो कि एग्जामिनेशंस की दृष्टि से इंपॉर्टेंट हैं, या ये कहें कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के व्यू पॉइंट की दृष्टि से भी इंपॉर्टेंट है। But first of all I would like to say that please like, subscribe, share and motivate channel for new updates. It will be beneficial for you. You are most welcome for your suggestions and comments for teaching learning perspective. जैसा कि अभी मैंने शुरुआत में ही कहा है कि आज का जो टॉपिक है वह भाषा बोध से संबंधित है। इसमें बोलना, सुनना, पढ़ना एवं लिखना, ये फोर स्किल्स इनका अध्ययन किया जाता है। तो ये मूल्यांकन में या ये कहें कि प्रवीणता के मूल्यांकन में ये चीज़ें सहायक होती हैं। हिंदी pedagogy की दृष्टि से भी ये इम्पॉर्टेंट है और इससे संबंधित क्वेश्चंस एग्जामिनेशंस में आ ही जाते हैं। जैसा कि अभी मैंने स्पष्ट किया कि भाषा बोध के अंतर्गत speaking, listening, reading and writing, ये फोर स्किल्स इसके अंतर्गत इनका अध्ययन किया जाता है। ये भाषिक कौशलों के अंतर्गत गिने जाते हैं या ये कहें कि भाषाई कौशल माने जाते हैं। इनका अनेक प्रकार से या ये कहें कि इन फोर स्किल्स पर अनेक प्रकार से शोध हुए हैं, रिसर्चेज की गई हैं, जिनके अध्ययन से लाभ उठाया जा सकता है। ये सभी भाषा की संरचना को समझने में, उसकी एक रूपता के आकलन में सहायक होते हैं तथा इनके अध्ययन से पता चलता है कि वास्तविक स्थिति क्या है या जो सीख रहा है यानी जो लर्नर है उसकी वास्तविक पोजीशन क्या है तथा उसको और बेहतर कैसे बनाया जा सकता है। इस तरह का हस्तक्षेप किया जाना चाहिए जिससे कि सीखने वाले में सुधार की संभावना विकसित हो तथा उसका मूल्यांकन भाषाई आधार पर किया जा सके। इसी से संबंधित क्वेश्चंस हैं जो कि भाषा के आकलन में सहायक सिद्ध होंगे और एग्जामिनेशंस में घुमा फिरा कर हर साल अवश्य पूछे जाते हैं। अतः पहला क्वेश्चन ले रही हूँ जिसमें पहला प्रश्न ये है कि भाषा के आकलन में संभव है, भाषा में आकलन संभव है, तो इसमें फोर ऑप्शंस हैं कि सीखने सिखाने की प्रक्रिया के दौरान अवलोकन करना, केवल परीक्षाओं द्वारा, केवल परियोजना कार्य द्वारा या केवल गतिविधियों द्वारा। अतः इसका जो करेक्ट आंसर है वह सीखने सिखाने की प्रक्रिया के दौरान अवलोकन करना, यानी भाषा के संबंध में मूल्यांकन तभी संभव है जबकि टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में उसका ऑब्जर्वेशन किया जाए या ये कहें कि उसका अवलोकन किया जाए। वैसे जो फोर ऑप्शंस होते हैं वो सभी करेक्ट लगते हैं यदि आप प्रथम दृष्टि में देखें, लेकिन वास्तव में जो सबसे अधिक सही होगा हमें उसका ही या ये कहें कि उसको ध्यान में रखते हुए उसे निशान लगाना होगा, तभी हम करेक्ट आंसर के पास पहुंच सकते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह भाषा में आकलन करते समय आप किसे सबसे कम महत्व देंगे? भाषा में आकलन करते समय आप किसे सबसे कम महत्व देंगे? तो प्रश्नों का निर्माण करना, परिचर्चा, सृजनात्मक लेखन, प्रश्नों के उत्तर लिखना इत्यादि। तो फोर ऑप्शंस हैं इसमें। निश्चित ही जो आंसर है वह सेकंड है कि परिचर्चा। भाषा के आकलन में आप प्रश्नों के निर्माण को महत्वपूर्ण मानेंगे, सृजनात्मक लेखन को महत्वपूर्ण मानेंगे, प्रश्नों के उत्तर लिखने को इम्पॉर्टेंट मानेंगे, लेकिन इसमें परिचर्चा महत्वपूर्ण नहीं है, या ये कहें कि कम महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, बच्चों के लिखित कार्य के आकलन में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। बच्चों के लिखित कार्य के आकलन में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। इसमें भी जो फोर ऑप्शंस हैं या फोर आंसर्स हैं, उनमें जो करेक्ट आंसर है वह फर्स्ट है अभिव्यक्ति विचार, और नेक्स्ट है वर्तनी, वाक्य विन्यास, तत्सम शब्दों का प्रयोग। ये महत्वपूर्ण माने जाते हैं, किंतु इतने अधिक नहीं जितना कि अभिव्यक्ति विचार, क्योंकि लेखन के संबंध में अभिव्यक्ति को मुखरित करने की क्षमता मानी जाती है, या ये कहें कि उसका ही आकलन किया जाता है। उसके पश्चात वर्तनी, वाक्य विन्यास तथा तत्सम शब्दों के संदर्भ में ध्यान दिया जाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है, भाषा शिक्षा में कौन सा बिंदु सबसे कम महत्वपूर्ण है? भाषा शिक्षा में कौन सा बिंदु सबसे कम महत्वपूर्ण है? अतः जो करेक्ट आंसर है वह थर्ड है कि परीक्षाएँ। और क्योंकि भाषा शिक्षा के संदर्भ में भाषिक परिवेश, पाठ पाठ्य सामग्री या भाषाई अभ्यास इत्यादि को महत्वपूर्ण माना गया है, इसमें परीक्षाएँ कम महत्वपूर्ण हैं, पाठ्य सामग्री, भाषाई अभ्यास तथा भाषिक परिवेश ये अधिक महत्वपूर्ण माने गए हैं। अतः जो करेक्ट आंसर है वह परीक्षाएँ हैं। नेक्स्ट है, भाषा में सतत और व्यापक मूल्यांकन का उद्देश्य है। भाषा में सतत और व्यापक मूल्यांकन का उद्देश्य है, तो इसमें जो थर्ड आंसर है वह करेक्ट है कि बच्चों द्वारा भाषा सीखने की प्रक्रिया को जानना और समझना। मूविंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन, मौखिक भाषा के आकलन का सर्वोत्तम तरीका है। मौखिक भाषा के आकलन का यानी मूल्यांकन का जो सर्वोत्तम तरीका है वह अनुभव बांटना व बातचीत माना गया है। अतः यही जो आंसर है वह सही है। इसमें अंत्याक्षरी प्रश्नों के तयशुदा उत्तर देना, किताब पढ़ना इत्यादि महत्वपूर्ण नहीं है, वरन अनुभव बांटना एवं आपसी संवाद करना महत्वपूर्ण माना गया है। अतः यही सही है। नेक्स्ट है आकलन। आकलन के संबंध में कुछ तथ्य दिए गए हैं, इनके संदर्भ में आपको बताना है कि कौन सा सही है। केवल यह बताता है कि बच्चे ने क्या नहीं सीखा। भाषा सीखने सिखाने की प्रक्रिया का अभिन्न अंग है। पाठ समाप्ति पर ही किया जाता है। मूलतः शिक्षक केंद्रित ही होता है, यानी मूल्यांकन या आकलन किसी से संबंधित है। अतः इसमें जो सेकंड ऑप्शन है वह सही है कि भाषा सीखने सिखाने की प्रक्रिया का अभिन्न अंग है। अतः मूल्यांकन में यही देखा जाता है। मूविंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन, सतत मूल्यांकन का एक निहित अर्थ है। तो इसमें जो फोर्थ ऑप्शन है वह सही है कि बच्चों के भाषा प्रयोग का निरंतर अवलोकन करना। सतत मूल्यांकन यानी आप अनवरत मूल्यांकन करेंगे, उसका अभिप्राय है कि उसका निहित आशय क्या है, वास्तविक आशय क्या है। तो बच्चे जब भाषा प्रयोग कर रहे हैं तो आप ये रेगुलर ऑब्जर्व करें कि वो किस तरह से भाषा को अभिव्यक्त करते हैं तथा उसका कहाँ पर किस संदर्भ में प्रयोग कर रहे हैं, ये इसके अंतर्गत देखा जाता है। अतः भाषा प्रयोग का निरंतर अवलोकन करना वास्तव में सतत मूल्यांकन है।
नेक्स्ट है कि भाषा आकलन में कौन सा तत्व सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? भाषा आकलन में कौन सा तत्व सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? तो इसमें भी फोर ऑप्शंस हैं, सुलेख, भाषिक संरचना पर आधारित प्रश्न, विविध अर्थ वाले प्रश्न पूछना और श्रुतलेख। तो इसमें जो सेकंड है वह सही है कि भाषिक संरचनाओं पर आधारित प्रश्न। निश्चित ही अब आप जब भाषा से संबंधित आकलन आकलन करेंगे तो उसमें आप देखेंगे कि भाषिक संरचना पर आधारित जो प्रश्न हैं उनका ही निर्माण किया जाएगा। नेक्स्ट है कि बच्चों की भाषा संबंधी क्रमिक प्रगति की लेखा जोखा डैश से संभव संभव है। तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वह पोर्टफोलियो है, जबकि रेस्ट ऑफ ऑफ द जो ऑप्शंस हैं वो सही नहीं है। उत्तर पुस्तिकाएँ, लिखित परीक्षा, मौखिक परीक्षा, जो मोर करेक्ट आंसर है वह फर्स्ट है पोर्टफोलियो पोर्टफोलियो। नेक्स्ट है बच्चों की भाषा के आकलन का सर्वाधिक प्रभावी तरीका है। बच्चों की आपको भाषा का आकलन करना है, मूल्यांकन करना है, तो जो सर्वाधिक प्रभावी या प्रभावशाली पक्ष है उसमें देखा जाता है कि प्रश्न पूछना और पढ़ी गई सामग्री पर प्रतिक्रिया व्यक्त करना इत्यादि। तो इसमें भी फोर ऑप्शंस हैं, लेकिन सेकंड वन करेक्ट है। मूविंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन कि भाषा की कक्षा में एक शिक्षक बच्चों से क्या अपेक्षा करता है? भाषा की कक्षा में एक शिक्षक बच्चों से क्या अपेक्षा करता है? तो इसमें भी फोर ऑप्शंस हैं कि बच्चे अपनी मातृभाषा का बिल्कुल भी प्रयोग ना करें, बच्चे सवालों के बधे बधाए जवाब ना दें, बच्चे सवालों के बधे बधाए जवाब दें और संस्कृत निष्ठ भाषा में ही जवाब दें। तो इनमें जो करेक्ट आंसर है वह सेकंड है कि बच्चे सवालों के बधे बधाए जवाब ना दें। यानी भाषा की कक्षा में एक शिक्षक बच्चों से ये अपेक्षा करता है कि जो रटे रटाए या पूर्व रूप से पहले से ही निर्धारित जो क्वेश्चंस हैं उनके वैसे ही आंसर ना दे, वरन उसमें अपनी कुछ मौलिक अभिव्यक्ति भी रखे या उसमें कुछ नवीनता लाए। अतः जो सेकंड है वह सही है कि बच्चे सवालों के बधे बधाए जवाब ना दें। मूविंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन की भाषा आकलन में कौन सा तत्व सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? तो इसमें भी फोर ऑप्शंस हैं, लेकिन जो फर्स्ट वन है वह करेक्ट है कि विविध अर्थ वाले प्रश्न पूछना। भाषा मूल्यांकन के संबंध में ये महत्वपूर्ण है कि विभिन्न अर्थों वाले प्रश्न पूछे जाने चाहिए। नेक्स्ट है कि बच्चों की भाषिक अभिव्यक्ति के आकलन के लिए किस तरह के प्रश्न सहायक नहीं हैं। बच्चों की भाषिक अभिव्यक्ति के लिए, के आकलन के लिए किस तरह के क्वेश्चंस हैं वो हेल्पफुल नहीं होते हैं। उसमें बहुविकल्पीय, लघु उत्तरात्मक, निबंधात्मक सारांश प्रस्तुत करना। इसमें मोर करेक्ट है वह फर्स्ट वन है कि बहुविकल्पीय प्रश्न।
नेक्स्ट है कि पठित अंश पर प्रश्नों का निर्माण करवाने में, तो इसमें फोर ऑप्शंस हैं कि बच्चों को पढ़कर समझने की योग्यता का आकलन होता है, प्रश्न पत्र बनाने में आसानी होती है। नेक्स्ट है कि प्रश्न बैंक तैयार हो जाता है जिसका उपयोग प्रश्न पत्र बनाने में किया जाता है, बच्चों की ऊर्जा समय व्यर्थ चला जाता है। तो पठित अंश यानी आप पठित गद्यांश जो एग्जामिनेशंस में दिया जाता है उसका, या ये कहें कि उसको प्रश्न पत्र में रखने में या उससे संबंधित क्वेश्चंस पूछने में, यानी पठित अंश पर आधारित प्रश्नों के निर्माण करने में क्या संभव होता है। तो बच्चों को पढ़कर समझने की योग्यता का आकलन होता है कि बच्चों की जो अंडरस्टैंडिंग पावर है वह कैसी है, उनकी रीडिंग तथा जो एक्सप्रेसिंग पावर है वह कैसी है, इन्हीं सब चीज़ों को इसमें देखा जाता है। भाषा के मूल्यांकन से संबंधित क्वेश्चंस हैं और एग्जामिनेशंस में अवश्य आते हैं, अतः आपका कंसेप्ट इनके संदर्भ में क्लियर होना चाहिए। यहाँ पर मैं आपको कुछ तथ्य क्लियर करना चाहूँगी कि जो सीखने वाला होता है वह पठन पाठन के प्रति अनवरत सचेत रहता है, यानी ये कहें कि मूल्यांकन है वह निश्चित ही पठन पाठन प्रक्रिया से संबंधित होता है। इसमें टीचिंग लर्निंग प्रोसेस मस्ट होता है। मूल्यांकन भाषाई ज्ञान के आधार पर किया जाता है। संप्रेषण से संबंधित जो कौशल हैं यानी कम्युनिकेशन से रिलेटेड जो स्किल्स हैं उनके संबंध में मूल्यांकन किया जाता है। तथा जो भाषा शिक्षण का कार्य है वह वास्तव में बहुत विस्तृत होता है और कक्षा कार्य के अंतर्गत या ये कहें कि इसकी जांच कक्षा कार्य के अंतर्गत की जानी चाहिए जो दिन प्रतिदिन कराया जाता है एक शिक्षक के माध्यम से। इसके अतिरिक्त इसमें सीखने और सिखाने दोनों ही तरीके या दोनों ही माध्यम इतने प्रभावशाली होने चाहिए कि सूचनाओं का पर्याप्त आदान प्रदान किया जा सके तथा पढ़ने पढ़ाने की जो सामग्री है वह इतनी तथ्यपरक होनी चाहिए ताकि भाषा बोध के संदर्भ में सम, बोलने, सुनने, पढ़ने एवं लिखने का मूल्यांकन किया जा सके। I hope आपका कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा। That's all for today. Please अपना ध्यान रखें। That's all.